खास तौर पे जिन के लिए मैं आज आपके बीच में आया हूँ हमारे कॉंगर्स पार्टी के पत्याशी विवेक शर्मा जी जिनकों की लगबग 15-20 दिन के बाद 20 दिन के बाद आप कुछ लहड के विधाय के तौर पे देखें हमारे अमीरपूर संस्तिया सीट से पार्टी के उमीदवार शिरी सक्पाल राजादा की धर्म पत्ने शिमती राजादा भी यहाँ पे मौझूर है हमारे उपलहर जिधान सभा के अमीदवार विवेक शर्मा जी की धर्म पत्नी शिमती शर्मा जी यहाँ पे मौझूर है जब पत्नियां घर से निकल पड़ती हैं तो समझो कि काम होने वाला दोस्तों पर्देश में हमारी सरकार है पर्देश में कॉंगर्स पार्टी की सरकार है लेकिन पूरे देश में जो महौल है इस समय बगला हुआ है मैं अभी राइब रेली से आ रहा हूं वहां पे हमारी मीटिंग है थी राहूल गांदी जी वहां से चुनाब लड़ रहे हैं और यह बड़त से प्रचंट लहर राहूल गांदी जी की वहां पे चल रही है प्रचंट लहर है मुझे लगता है कि अपकी बार पांच लाग पार और साथ की कॉंस्टिकंसी अमेठी में समरीतिय राहनी प्रणाब लड़ रही है मुझे लगता है कि उसका भी हो गया काम समाथ जो लहर चल रही है पूरे देश में भाग्य जंता पार्टी कुछ अरसा तक आपने देखा कुछ दिनों तक पहले कहा करती थी अपकी बार जांसों पार आज कल भाग्य जंता पार्टी इस नारे से बुरेंद कर देखे उनको पता लग गया कि अपकी बार बहां जाने की त्यारी है पूरे देश का महब बनल गया है और ने खास तोर पे उन्हावाजों से भी कहना जाता हूँ कि यह मौका है अपने दिले का एंपी बनाने का इसलिए चार तर्म से हमीर्पुर से MP बन रहा है आप ने बनाया आपने भी इसायोग किया लेकिन इस दफा जो है अपने जिले का सांसत बनाओ इतने लोग आप इस सवा में आये हैं कि आप मेरे से सहमत हैं कि अगर आपको अगर आपको इस जिले को राजनतिक तोर पर मजबूत करना है योग और दूसरी करफू जो बिदान साथ के हमारे उमीदवार है उपकलह से मैं पहले आपसे पुछना जाता हूं कि क्या कुठले हर शेत्र में क्या हमने टिकेट सही दिया है क्या ये टिकेट सुछा जाता हूं कि ये टिकेट क्ला हमारा ठीक है क्या ये गर्ती टिकेट का धिकारी था क्या क्या ये कॉंगर्स पार्टी के लिए काम कर रहा था और अगर आपको ऐसा लगता है तो अगले जो पंगरा दिन आप इसकी खुले दिल से मदद की लिए हम एक बहुत ही हम एक बहुत ही पावन स्थल पे ये मीटिंग कर रहे हैं महादेवजी का ये क्षेवर है और उस क्षेवर में जब आप मिटिंग कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि प्रहुक प्रभू श्रीवाद आपके रूप में इन पर बरस रहा है इन पर बरस रहा है यह जरूर मैंने इनको कहाँ अभी मैं नालाकर में मीटिंगे करके आया वह लोग कह रहे थे कि जो व्यक्ति अभी MP बनने हैं या जो MLA बनने हैं इनको आप या सीख देते हैं कि आप 25 साल से MLA चल रहे हैं लगातार MLA है आपकी दंता आपको बोर डालती है तो आप क्या इनको कहना चाहते हैं तो मैं तो भी मेक्ति को यही कहूंगा पंजाबी में कहते हैं ना कि व्याकर वाके वे मिलदा गरता रहे हैं वो M.P. बनके जो है मिलदा गरता रहे हर आदमी को M.P. से MLA से काम नहीं होते हैं नबे परसेंट ऐसे लोग हैं जिनको कोई काम नहीं है लेकिन वो विधायत का M.P. का अचरन देखते हैं यह इसकी गर्धन सिथी है के नहीं यह नमस्ते का जवाब देता है के नहीं यह घर राइल गर्ति को मिठाता है के नहीं तो इसलिए यह राजभलती यहां सेवा भाव का काम है यहां सामने वाले कभी गसने आपके यहातन inici निकल कि अधावं से लृ इतनी आज करमी थी उसके बाद मूनि इतने लोग आए हैं अगर यह आए हैं आपके लिए तो इसलिए आये कि आज हम आपके साथ खड़े हैं जब आप जीतेंगे आप हमारा ख्याल रखें आप इस पिशेटर का ख्याल रखें और आपने देखा कि जब फैसले जीवन में गलत हो जाते हैं अब मैं नालागड में था तो वहां पर पहले इंसाथी थे हमारे लक्विंदर राणा जी जब टिकेट की भारी आई तो विनाश काले विप्रिट पूती बीडेपी में चले गए बीडेपी में चले गए और MLA नहीं बने अभी पीछे कह रहे थे कि मैं अगर कांग्रेस में होता तो मैं MLA होता हमने कहा कि गल्प गारी पे चड़गे तो कैसे होता उसके बाद एक दूसरे साथी जो आज कल MLA थे चौदा मेहिने में वह फिर किसी और गाड़ी में चड़गे और राइनिती में ते लोग राइनिती में दोस्कों एक बार MLA बढ़ना बढ़ा मुश्कल आता है कि MLA कोई असान काम थोड़ा नहीं एंपी बनना कोई असान काम थोड़ा निए जो लोग सोचते हैं कि कल आपने मुझे बोट डाला था वोसकता है कि अगले कब नादा ले तो जो लोग जो यह छे लोग जो जो बिदान्समा से बाहर हुए कंग्रस के इन्होंने यह तो चा जा रहे हैं तो पता लग रहा है कि स्थितिया क्या है इस पूरे सत्थ हिमाचल पर्देश में सरकार गिराने की एक साजिस हुए उनको सबसे ज्यादा जो रुप्ती सेंटर था जो भुकम वाया उसका भुकम का जो शेटर था वो हमीरपूर पारलेमेट नसी था कि पिन अनले हमेदपुर के थे दो उना के थे एक जो है देरा सिटा को से अनले को जो है हमारी सरस्थिय सीज्ट से जिन्होंने लोजना बनाई कि ये सरकार गिरा ज़ते हैं पर जाको राखे साइया मार सके ना कोई दाओ उल्टा पड़ गया राजय सभा में बोट डाल दी राजय सभा में बोट डाल दी कांग्रस के थे बीजेपी को बोट डाल दी अगले दिन जब विधान सभा पौँचे और कहने लगे कि हमारी सीटे कहा है तो बताया गया अजैक इसागरेट का खालने की कुझे की अध्यक्ष की शक्तियों परसप ने है कि I कं अधेक्ष की शक्तिया ये थेट ने तो why ये जो है कुझा तो ऐसलने अजी है के अजैक्ष ने गश्कया है कि कर्सिई हुआ जिकलएवध की mix, सबसे बड़ी अदालत में चले गए जब अदालत में गए और यह कहा कि हिमाचल प्रदीश विधार्सवा के अध्यक्ष ने हमारी कुर्सी हटा दी सर्वोच नियाले ने कहा यह तो बिल्कुल ठीक किया कि देश की सबसे बड़ी अदालत में चलते हैं विधार्सवा में नो एंट्री होगी सर्वोच नियाले नो एंट्री होगी अब जब आपके दरवार आ रहे हैं अब आप भी दरवाजे बंद करें और गहरें हुए आपने यह सहिंगी पेंशन लग जाएगी पेंशन मिलेगी लेकिन नौकरी नए आदमी को मिलेगी पेंशन कि अब आपने सोच विजार के कुट्लैर का भी पता मीं क्या भागया 32 साल बाद हमेले मिला वो भी बगाओ विकाओ माल नहीं चलेगा नहीं चलेगा नहीं चलेगा अब मेरे वे फाजल दोस्त भी यहां पर मेरे दोस्त है वेसे और चार बार के हमेले हैं और मैंने उन्हें को साथनिक तौर पर भी अपील की है अग्रह करता हुँए अगर मेरे हलके में ऐसा होता तो मैं कभी उस्मेक्टिका साथ नहीं देता हुए मेरा कमर साथ से मेरा यह आग रहा है ब्रिष्ट नेता है बहुत ब्रिष्ट है चारवार के हमेले है मंत्री रहे ऐसी नौकरी मत कर लेड़ा ऐसा बैग ना बस्ता ना उठा ले रहे आप अपने समान के लिए जड़े जाते हैं अपना समान बरकरा रखें कि अमेले शित्की कोई बात नहीं जटाव इसकरती है तो इसलिए कि अधार सारे सारे हिमाचल देख रहा है सारे हिमाचल में सरकार जिरने की कोई बात नहीं यह तो मैं आपको बता ज़ता हूँ कि तो वीजेटी आपने पिछे सुना वाग वीजेटी में कहा था कि इसके बाद हमारे पच्छी के पच्छी अमेले अस्तिफा देंगे हम तो कह रहे हैं दो ना क्यों नहीं दे रहे हैं जब आपने लोगों को यह कहा पच्छीस लोग अस्तिफा देंगे तो क्यों नहीं द और आप आप देख रहे हैं मुबई से कंगना जी आई है कि कंगना जी कह रही है कि मैं को हिट फिल्म देने के लिए जानी जाती है हम ने कहां आप जैराम की प्रोडूक्शन हाउस में आगे हैं फ्लॉप हो जाओगे लगातार कह रही थी यह राजमिती बड़ी तेनी चीज़ है जिसके बारे में कुछ ना पता हो राजमिती वो सब चीज़े बहता देते हैं कि कौन क्या तरवा जैसे अभी यहां पे बोल वेते यहां कोई कह रहा था कि यहां शुराब कार खाना लगना था यहां प्रेशर लगना था अब जिंता मत करो मुकेशन में उत्री इस दिले का पस्तूडियन है आप आपकी भावनाओं से हटके किसनी होने दिया जाएगा हुना और खास्त तौर पे महादेव के मंदर के आसपार शिराप के कारखाने की सोच भी मत रहे है यह बहुत ही पावन सल है पावन लगनी है आपकी तो इसलिए यहाँ पे सोचना मैं आउंको बताऊं कि एक बार ऐसा ही जेल बनने की बारी आई थी तो बाबा रुद्रूजी के धाम के आसपार जो है जेल बनने लगा था तो महराज का मुझे संदेश आया है उन्होंने कहा इतनी बड़ी तपोस्थली है और आप साथ में देल बना रहे हैं हमने कहा आपको बोन नहीं काफी है आपने कह दिया कि यहां पे जेल नहीं बनेगा जेल को दाइवाइटर दिया जाए और आपकी कॉस्टिकेंसी तो पास है और महादेवजी का स्थान आपके यहां पे हर तर्फ जो है आप तो बहुत ही पूझनिया और बंदनिया लोग हैं कि जो ऐसे ऐसे नगरी में रहते हैं और फिर इतने इस्वरिय स्थल यहां होने के बाद कि यहां के MLA को हुआ कि हमें उज्जे तो यहीं नहीं सब् कुछ ना कुछ तो सोचना चाहिए है अ और हमें जो इन इसे भी कहना चाहूंगा नहीं चाहिए जनता का प्रतिनीत होता है वो जनता के लिए मैं 25 साल का मैय लe होग गा मेरा को बास चलता है accounting चलता ना mesas की प्रैशर है ना मेरी कोई और ऐसा कारों बाहि अपूछ है जिससे जुनाब लट्वे मैं देख रहा था कि होनियादी वहां से 5 लार MP बने इंद्रा जी वहां से MP बने तो मैंने वास के लोगों से पुछा कि इनकी जीटता कारण क्या है तो उन्हों ने कहा कि ऐसा दप्तर बढ़ा हुआ है कि एक फोन पे कोई भी आद्मी बिमार हो जा है एक फोन कॉल पे सब चीजें उपलब हैं यही संसग और विधायक की असली जिम्मेबारी है और फोन को फोन को उठाना जो है यह दो लोग फोन स्विच आफ कर देते हैं यह जंता भी फेड़ आफ कर देती है यह तुले रखने की बात है क्योंकि मौका तो हर व्यक्ति काता है आज जंता काया हुआ है है और जंता ने वो टाल ने है ऐसलिए मेरा आप से यह आग रहा है की दिवे की तंब हैं से शंधर्ष कर रहा है एक अक्सा से यह संगर्श कर रहा है और इस लफा जो है आप अपड़े दोनों हाथ इसके सब्सक्राइब तो इसकी बीट में इसको MLA बनाओ एक बार पर्खो आप आप पर्खो और उसके बाद हम कोशिश करेंगे इलाके के वितास के लिए क्लियान के लिए ग्रीव की सेवा के अजन्डे को हम आगे लेके जाएं